हेलो my dear friends, और हेल्दी खाना खा रहे हैं ना, ऐसा खाना खा रहे हैं ना जिससे आपको कोई बॉडी को नुकसान ना हो, बहुत ऑयल ऑयली भी ना हो और हेल्दी भी हो और हमारी बॉडी के लिए भी अच्छा हो। क्योंकि जो खाना कई बार दिखने में बहुत अच्छा लगता है ना, तो वो हेल्दी नहीं होता हमारे दिल के लिए। तो दिल को भी हमें हेल्दी रखना है। तो चलिए इसी श्रृंखला में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ moong dal palak cheela, जो कि बहुत ही मिनटों में बनता है, इंस्टेंट बनता है। इसके लिए मैंने दो कटोरी मूंग दाल को भिगोया था दो घंटे पहले। पहले उसे नॉर्मल पानी से धोया, उसके बाद थोड़े गर्म पानी में भिगो लिया तो बहुत अच्छी फूल चुकी है। एक कटोरी दाल को मैं आज यूज़ कर लूँगी। सौ ग्राम मैंने उबाल कर पालक है जो इसमें डाला है और छिलके भी दाल के साथ ही रह गए हैं, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छे हैं। तो मैंने उसमें थोड़ा सा चार लहसुन की कलियाँ डाली हैं, एक छोटा सा प्याज डाला है और एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा डाला है। एक छोटा टेबल टी स्पून डाला है मैंने जीरा, थोड़ा एक टीस्पून डाला मैंने इसमें अमचूर पाउडर, एक टीस्पून डाला मैंने इसमें नमक, हाफ़ टी स्पून डाला है इसमें मैंने हल्दी और एक टीस्पून डाला है इसमें मैंने ये धनिया पाउडर। बस यही चीज़ें डाली हैं और पानी की ज़रूरत नहीं है, आप देख लीजिएगा। बहुत अच्छा सा एक पेस्ट बना लीजिएगा इसका बैटर। तवे को प्री हीट कर लीजिए या डोसा तवा में बनाइए। बस अच्छे से हीटिंग हो गई तो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, थोड़ा सा ऑयल लगाया और इस बैटर को हम डालेंगे और अच्छा सा फैला देंगे। एकदम बहुत मोटा भी नहीं और एकदम बहुत पतला भी नहीं, इतना बढ़िया यमी बनता है ना। क्योंकि हमने इसमें जीरा डाला है तो जीरा इसमें डाइजेशन का काम करता है, उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। और थोड़ा सा साइडों से या बीच में भी हम थोड़ा सा ऑयल इसमें कुछ बूंदे डाल के इसको ढक के पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर हम भूल जाएंगे। देखेंगे इतना फ्लफ़ी हो गया है क्योंकि हमने सब मसाले डाल के इसमें इसको एक साथ ग्राइंड कर दिया ना मिक्सी में, उसकी वजह से इसमें बहुत अच्छा बनता है ये। आप इस तरह से बनाइएगा, आपको कोई सूजी कोई बेसन कुछ भी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो चीला है ये हमें डाइटिशियन ने रेकमेंड किया है कि अगर आप हफ्ते में तीन बार भी अगर वीक में ये चीला खाते हैं ब्रेकफास्ट में एक टाइम की डाइट में, तो आपकी बॉडी को बहुत स्लिम ट्रिम करेगा और आपके बॉडी के लिए रिच प्रोटीन है जो हमको बहुत अच्छा रखता है। प्रोटीन हेल्दी होता है और हमारी बॉडी के लिए भी अच्छा होता है। तो हम ये बाज़ार से शेक वगैरह लेकर पिएँ, उससे अच्छा हम इस तरह के हेल्दी नाश्ते में बिलीव करें तो ज़्यादा अच्छा है। एक बन गया है, मैंने दूसरा डाल दिया है। दूसरा डालने के बाद फिर से हम साइडों से थोड़ा सा ग्रीसिंग कर देंगे और ग्रीसिंग करने के बाद कुछ ही मिनटों में पलटे और फर्स्ट क्लास बना लीजिए। लेस ऑयली, बिल्कुल हेल्दी और बहुत ही खाने में इतना टेस्टी होता है ना। आप बच्चों के स्कूल टिफ़िन के लिए भी इसको दे सकते हैं। रोली मोली बनाकर पीसेस में कट करके दे सकते हैं, ऐसे ही फोल्ड करके दे सकते हैं। चाय के साथ एंजॉय कीजिए। चाय नहीं पीते हैं ग्रीन टी के साथ भी पी ले सकते हैं आप इसको। और चटनी आप अपनी मनपसंद कोई भी जो आपको पसंद हो, चटनी नहीं पसंद सॉसेस के साथ भी खा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तो सॉस बहुत ही कम लेनी है। इस वाली इस इस जगह पर ना थोड़ा लाइटनिंग की प्रॉब्लम थी क्योंकि बारिश की वजह से ना बार बार अंधेरा सा हो रहा था। और देखिए ये हेल्दी सा बढ़िया सा dosa cheela, whatever you want to say, कुछ भी कहिए, बट ये है बहुत हेल्दी। और देखिए कितने अच्छे से रोली पोली सा हो जाता है। और आपको टिफ़िन में सर्व करना है तो आप इसके पीसेस में कट करके भी रख दीजिए और बच्चे भी इंजॉय करके खाएंगे और आप भी इंजॉय करके बच्चों को देंगे कि हमें भी सेल्फ सेटिस्फेक्शन मिलेगा कि हमने बच्चों को कुछ आज हेल्दी दिया है। रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like share subscribe and comment कीजिए।